नमस्कार आप देख रहे हैं अमर उजाला मैं सृष्टी आपके लिए लाई हूँ मनोरंजन की बड़ी खबरे बिग बॉस सोला के विजेता और मशूर रैपर एमसी स्टेन ने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट में बताया है कि वह अब अपनी प्रेमिका के साथ रिष्टे में नहीं है उन्होंने इंस्टाग्राम स्टोरी में यह जानकारी साजा की है इसके बाद उन्होंने अपनी स्टोरी को खटा दिया है फिल्म युध्रा के पोस्टर और ट्रेलर रिलीज हुए है सिध्धान्त चतुरवेदी और मालविका मोहनन की जबरदस्ट एक्षन वाली तस्वीरे देखें फिल्म 20 सितंबर 2024 को सिनेमा घरों में रिलीज होगी मल्यालम फिल्म इंडस्ट्री में यौन उत्पीरन के आरोपों के बाद अभिनेता मोहनलाल ने अपने पदों से इस्तीफा दे दिया है उनके इस फैसले के बाद जल्द ही एक आधिकारिक नोट जारी किया जाएगा दिगज फिल्म निर्माता एम मोहन का आज मंगलवार 27 अगस्त को कोच्ची में लंबी बीमारी के कारण निधन हो गया उन्होंने एक निजी अस्पताल में अंतिम सांस ली वह 76 वर्ष के थे रिपोर्ट्स के अनुसार मल्यालम फिल्म निर्माता कोच्ची में उम्र से संबंधित कुछ बिमारियों का इलाज करवा रहे थे सुपरस्टार रजनिकांत की फिल्म कुली की शूटिंग जारी है और इस फिल्म में आमिर खान के कैमियो की खबरे आ रही है इस से पहले इस फिल्म में शाहरुक खान और रणवीर सिंग की कैमियो की खबरे भी आई थी फिल्म कुली को दो हजार पचीस में रिलीज किया जाएगा फरहान अक्तर ने फे डिसूजा के साथ दिल चाहता है फिल्म के बारे में बातचीत की उन्होंने बताया कि आमिर खान को भूमिका देने की पेशकश उन्होंने ही की थी लेकिन अक्षय खन्ना ने उसे छोड़ दिया फरहान ने भी बताया कि रितिक रोशन को डॉन की कहानी की पेशकश की गई थी मल्यालम फिल्म इंडस्ट्री में हुई अफरा तफ्री के बाद अभिनेतरी गीता विजजन ने निर्देशक तुलसीदास पर 1991 की फिल्म चंचिटम की शूटिंग के दौरान उनके साथ गलत व्यभार का आरोप लगाया है गीता ने दावा किया है कि उन्हें कई प्रोजेक्ट से हाथ धोना पड़ा था इस पर निर्देशक तुलसीदास ने खंडन किया है और कहा है कि उन्होंने हमेशा अच्छा व्यभार किया था अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें